आज हम पढ़ेंगे पत्र लेखन के बारे में। पत्र लेखन एक कला है। अच्छे पत्रों में सहजता, आत्मीयता एवं अपनापन होता है। पत्र की भाषा प्रसंगानुसार होनी चाहिए। पत्रों में शिष्टाचार का निर्वाह होना अत्यंत आवश्यक है। पत्र लेखन का इतिहास बहुत पुराना है। विचारों के आदान प्रदान का यह एक उत्तम साधन है। पत्रों से मैत्री बनाना सरल होता है। पत्र मित्र बनाकर हम देश विदेश में नए मित्र बना सकते हैं। पत्र एक दस्तावेज़ के रूप में संग्रहित किए जा सकते हैं। राजपूत सामंत पृथ्वीराज का राजा प्रताप को लिखा पत्र, करमवती का हुमायूं को सहायता के लिखा पत्र, जवाहरलाल के जवाहरलाल नेहरू के प्रियदर्शनी को लिखे गए पत्र, गांधी जी गालिब महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के पत्र दस्तावेज़ बन गए हैं। पत्र निजी या व्यक्तिगत होते हैं। व्यावसायिक पत्र या सरकारी एवं अर्ध सरकारी पत्र, ये तीन प्रकार के पत्र पाए जाते हैं। पत्र के प्रमुख प्रमुख अंगों पर ध्यान देना चाहिए जो इस प्रकार हैं। पत्र लिखने वाले का पता एवं दिनांक, जो पत्र की दाहिनी ओर लिखा जाता है, अब कंप्यूटर के युग में सुविधा के लिए इसे बाईं ओर भी रखा जाता है। संबोधन, निजी या व्यक्तिगत पत्रों में संबोधन तथा अन्य पत्रों के संबोधन में अंतर होता है। निजी पत्रों में बड़ों के प्रति आदर सूचक शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जैसे पूज्य, परम पूज्य, आदरणीय, श्रद्धेय, पूजनीय, मान्यवर, माननीय, पूजा, पूजनीय इत्यादि। छोटों के प्रति प्रेम व्यक्त करने के लिए प्रिय भाई, मित्रवर, प्रिय मित्र, बंधुवर, चिरंजीव इस प्रकार के संबोधन होते हैं। व्यावसायिक या सरकारी पत्रों में प्रति के बाद उनके ओहदों के अनुसार संबोधन होता है। पत्र का विषय, व्यावसायिक पत्रों में इसका विशेष उपयोग होता है। अभिवादन, सरकारी या व्यावसायिक पत्रों में अभिवादन की परंपरा नहीं है। व्यक्तिगत पत्रों में प्रणाम, नमस्कार, सादर वंदन, चरण स्पर्श, नमस्ते इत्यादि से अभिवादन किया जाता है। पत्र का मुख्य भाग, यह हिस्सा पत्र की जान है। व्यक्तिगत पत्रों में कुशल समाचार के बाद पत्र में मुख्य बात विशिष्ट शैली भाषा में व्यक्त होती है। पत्र लेखक का सहज परिचय भाषा से होता है। व्यावसायिक एवं सरकारी पत्रों में नपे तुले शब्दों में विषय को औपचारिक रूप से लिखा जाता है कि अगर हमारा कोई व्यक्ति पत्र है तो हम उसमें उन्हें लिखते हैं जो भी, तो उसे हम थोड़ा बढ़ा चढ़ा के लिख सकते हैं। लेकिन व्यावसायिक पत्रों में हम क्या करते हैं, नपे तुले शब्दों का जो हमारा खास काम है उसी के बारे में हम लिखते हैं, जिस मुद्दे के बारे में, जिस विषय के बारे में हम लिखना चाहते हैं। हस्ताक्षर के पूर्व प्रयुक्त शब्दावली, व्यक्तिगत पत्रों में संबंधानुसार बड़ों को लिखे पत्रों में आज्ञाकारी, आपका सेवक, कृपाकांक्षी, स्नेह भाजन, छोटों को शुभचिंतक, शुभेच्छक, शुभांक्षी आदि लिखा जाता है। व्यक्तिगत पत्रों में हम अपने रिश्तों के अनुसार, संबंधों के अनुसार अंत में लिखते हैं। आवेदन पत्रों में भवदीय, प्रार्थी या निवेदक लिखा जाता है। अंत में प्रेषक का नाम लिखा जाता है। जब कार्यालय या किसी ऑफिस में आप पत्र लिखते हैं तो उसके अंत में आप क्या लिखते हैं, भवदीय, प्रार्थी या निवेदक लिखने के बाद अपना अपना नाम लिखते हैं। पता, पोस्टकार्ड, अंतर्देशीय पत्र या लिफाफे पर योग्य ढंग से पता लिखना चाहिए। पहले पाने वाले का नाम, जिसे हम लेटर भेजना चाहते हैं, पत्र भेजना चाहते हैं, मकान का नंबर, मोहल्ला या सोसाइटी, कॉलोनी का नाम, सीमा चिन्ह रूप, स्थान या विस्तार, रास्ता विशेष का नाम, नगर या गाँव का नाम तथा पिन कोड नंबर। इन बातों का क्रमशः लिखना चाहिए, इन बातों को क्रमशः लिखना चाहिए। गाँव या शहर का बड़े नाम का नाम बड़े या बोल्ड अक्षरों में लिखने से डाक कर्मचारी को सुविधा रहती है। उपयुक्त बातों को ध्यान में रखते हुए पत्र लिखने से आप अपनी पत्र लेखन कला का विकास कर सकते हैं। यह सही तरीका है पत्र लिखने का। अगर आप नीचे नाम लिखते हैं, मकान नंबर नीचे, तो प्रॉब्लम होती है पोस्टमैन को भी, लेकिन डाक कर्मचारी को भी, और लेकिन वो सही तरीका नहीं है। हमें हमेशा इसी क्रम में सब लिखना चाहिए और उसमें भी क्या करना चाहिए, डार्क कर देना चाहिए हमें शहर या गाँव के नाम को, तो उससे डाक कर्मचारी को ज़्यादा सुविधा रहती है पत्र पहुँचाने में। अब हम देखेंगे पत्राचार। इसके हम कुछ उदाहरण देखेंगे। मनुष्य अपने भावों एवं विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए भाषा का लिखित एवं मौखिक प्रयोग करता है। पत्र लिखकर हम अपने भावों, विचारों, सूचनाओं, संदेशों, आदेशों आदि को दूसरों तक पहुँचा सकते हैं। डाक विभाग की मदद से हम इन पत्रों को दूर सुदूर तक पहुँचा सकते हैं। निजी संबंधों में हम आत्मीयतापूर्ण ढंग से पत्र लिखकर अपनी बात नाते, रिश्तेदारों, स्नेही स्वजनों और मित्रों को पहुँचा सकते हैं। ऐसे पत्रों को अनौपचारिक पत्र कहते हैं। सरकारी, प्रशासनिक एवं कार्यालयों को लिखे जाने वाले पत्रों को औपचारिक पत्र कहे जाते हैं। आवेदन पत्र, शिकायती पत्र इसी श्रेणी में आते हैं। यहाँ प्रस्तुत औपचारिक पत्र के कुछ हम उदाहरण देखेंगे। यहाँ हमने देखा कि जो हमें रिश्तेदारों को लिखा जाता है पत्र, उसे हम कहते हैं अनौपचारिक, और जो हम लिखते हैं सरकारी प्रशंसा या कार्यालय में, उसे कहते हैं औपचारिक पत्र। हम पहला हमारा पत्र देखेंगे औपचारिक पत्र, जो कुछ ऑफिशियल लेटर हैं उसके हम उदाहरण देखेंगे। हमारा उदाहरण है निजी टेलीफोन कनेक्शन कटने की शिकायत। आपके घर के टेलीफोन कनेक्शन की, यानी टेलीफोन कनेक्शन की सुविधा कट चुकी है, तो उसके लिए आपको शिकायत पत्र लिखना है। सूचना क्रमानुसार ढांचे के अनुसार ड्राफ्टिंग किया जाए। आपका नाम सिद्धार्थ मेहता, 159 एक सौ उनसठ, सत्याग्रह छावनी छः six, Ambawadi, Ahmedabad three eight double zero one five, तीन आठ शून्य शून्य एक पाँच, दिनांक दस आठ दो हज़ार सोलह। सेवा में कार्यपालक अभियंता, भारत संचार निगम लिमिटेड, साबेना अपार्टमेंट, माँ जे ग्रंथालय के सामने, Ellis Bridge, Ahmedabad three eight triple zero six, तीन आठ शून्य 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 छः। विषय हमारा था निजी टेलीफोन कनेक्शन कटने के बारे में। महोदय, मैं भारत संचार निगम लिमिटेड के टेलीफोन नंबर दो छः नौ दो नौ दो नौ एक का धारक हूँ। एक सप्ताह पूर्व मेरा कनेक्शन काट दिया गया है। आपके कार्यालय से प्राप्त सूचना अनुसार मैंने टेलीफोन बिल की पूरी राशि जमा करा दी है। भुगतान किए गए बिल की फ़ोटो प्रति भी मैंने संबद्ध कार्यालय में पहुँचा दी है। आपकी जानकारी के लिए इसकी एक फ़ोटो प्रति संलग्न है।
फ़ोटो प्रति यानी हम जेरोक्स करवा के बोलते हैं ना, जैसे तो जेरोक्स उसमें अटैच की हुई है, उसे कहा गया है फ़ोटो प्रति है। आपसे अनुरोध है कि मेरा टेलीफोन कनेक्शन तत्काल चालू करवाने की आवश्यक व्यवस्था करें। भवदीय, आपका नाम जो भी है, सिद्धार्थ मेहता। अब हमारा दूसरा पत्र भी औपचारिक ही है, बस सेवा संबंधी शिकायत पत्र। अशफाक शेख, विनय विहार बस अड्डे के पास, बावला, जिला अहमदाबाद, दिनांक पच्चीस दो दो हज़ार सत्रह। सेवा में गुजरात राज्य परिवहन निगम, आस्टोडिया, अहमदाबाद, तीन आठ शून्य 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 एक। विषय है बस बस सेवा की अनियमितता, कि आपके एरिया में जो बस है वो रेगुलर टाइम पे नहीं आ रही है। महोदय, मैं बावला अहमदाबाद का निवासी हूँ। अहमदाबाद स्थित अपने कार्यालय पहुँचने के लिए मैं बावला बस अड्डे से प्रातः नौ तीस बजे यानी साढ़े नौ बजे छूटने वाली बस का उपयोग करता हूँ, पर किंतु कुछ किंतु पिछले कुछ दिनों से वह बस अनियमित है, अतः मैं अपने कार्यालय में ठीक समय पर नहीं पहुँच पाता हूँ। मेरी तरह अन्य दैनिक यात्रियों को भी अत्यधिक असुविधा का सामना करना पड़ता है। मेरा आपसे अनुरोध है कि उपयुक्त बस सेवा नियमित रूप से निर्धारित समय अनुसार बस अड्डे से रवाना हो। इसके लिए सब डिपो प्रबंधक को आवश्यक निर्देश देने की कृपा करें। भवदीय, फिर आपका नाम। तो हमने देखा यहाँ कि पत्र कैसे लिखना है, क्या-क्या बातें उसमें होनी चाहिए और कैसे हमें संबोधन करना है अगर संबंधी हो या हम किसी कार्यालय में पत्र लिख रहे हैं, कोई ऑफिशियल लेटर लिख रहे हैं तो। धन्यवाद।